हम सभी को अक्सर किसी न किसी चीज की क्रेविंग होती रहती है खाना खाने की बाद मीठा खाने की क्रेविंग कहीं बाहर घूमने जाने की क्रेविंग लेकिन इस craving के बारे में आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि लोगों को चोड़ी करने की भी craving होती है जी हाँ, लेकिन ये बात सच है कि चोड़ी करने की ये आदत एक प्रकार का disorder है जो किसी भी व्यक्ति में हो सकता है और इसके लक्षन टीनेजर्स में जादा पाये जाते हैं इस disorder की कारण इंसान किसी भी चीज़ को चुरा लेता है और ऐसा वो किसी आर्थे किस्तिते की दवाब में नहीं बल्कि परिशान होने पे खुद को शांत खुश करने के लिए करता है चोड़ी करने की ये लट एक मनोवग्यानिक बिमारी है जिसका नाम है क्लप्टोमेनिया आज की इस वडियो में हम इसी बिमारी के बारे में विस्तार से जानेंगे सबसे पहले बात करते हैं कि ये डिसॉडर किस कारण होता है दरसल्ट डॉक्टरों का ऐसा मानना है कि ब्रेन से निकलने वाले सेरोटोनिन और डोपामाइन जैसे नियूरो ट्रांस्मीटर्स यानी की नियूरॉंस से मान स्पेशियों तक संदेश भेजने के लिए उपयोग किये जाने वाले अनु व्यक्ति की भावनाव और व्यभार को नियंतरत करते हैं इन दोनों की कमी की कारण व्यक्ति को क्लप्टोमेनिया की समस्या हो सकती है किसी व्यक्ति में पहले से बॉर्डर लाइन पर्सनालिटी, उप्सेसिव, कमपल्सिव, इंस्पेक्ट्रम्स, डिसॉर्डर और बाइपोलर डिसॉर्डर या घबराहट की लक्षन मौझूद हो तो उनमें क्लप्टोमेनिया की आशंगा बर जाती है इस डिसॉर्डर की लक्षनों की बात करी जाए, तो इससे क्रसित लोगों को किसी भी छोटी और मामुली चीज जो वे आसानी से ले सकते हैं, इन चीजों को वे उत्तेजना या तनाव या संतुष्टी के कारण चुडा लेते हैं कभी-कभी तो वो ऐसी चीज़े चुडाते हैं, जो उनके किसी काम भी नहीं आता, जिसे चुडाने के बाद वो इसे फेक देंदे हैं, इतना ही नहीं, चीज़े चुडाने के बाद उन्हें शर्मिंदगी भी होती है आज आपके मंद में एक सवाल तो जरूर आ रहा होगा कि इस डिसॉडर से जूज रहे लोग आम चोरों से अलग कैसे हैं, ये भी तो चोरी ही करते हैं तो आपको बता दें कि आम चोरों और क्लेप्टोमैनिक लोगों में एक बड़ा अंतर होता है, दरसल चोर अपनी जरूरत का सामान ही चुडाता है, जैसे की पैसे, ज्वेलरी, गाड़ी, एक्सेटरा लेकिन एक क्लेप्टोमैनिक व्यक्ति बहुत बार ऐसा सामान चुडाता है, जिसकी जरूरत उसे होती ही नहीं है साइकोलोजिस्ट का कहना है कि ऐसे लोगों के मन में चोरी करते समय पकड़े जाने का भी डर होता है लेकिन कुछ समय बाद उनके अंदर चोरी करने की इक्षा दुबारा से जग उठती है ये बिमारी किसे भी उम्र में हो सकती है, ये बच्पन से लेकर जवानी तक और कम मातरा में उम्र दराज विक्तियों में भी देखने को मिलती है इसकी पहचान के वल बिमारी के लक्षनों के द्वारा ही की जा सकती है इस बिमारी को पहचानने के लिए कोई जांच नहीं होती है या बिना किसी उपचार के अपने आप ठीक भी नहीं होती है यह लंबे समय तक और लगातार चलने वाली स्थिती होती है तो इसके उपचार की बात करें तो इसके लक्षनों को पहचान कर सही समय पर उपचार किया जाए तो इससे इस बिमारी को जल्दी खत्म किया जा सकता है क्लिप्टोमेनिया एक जटिल मनरोग है क्योंकि इसमें डिप्रेशन, बॉर्डर लाइन, परस्नालिटी, OCD जैसी कई अनसमस्याओं की भी लक्षन मौजूद होते हैं इसलिए मरीज को कांसलिंग और साइको थैरेपिस्ट के साथ मरीज को दवाई की भी जरूरत होती है और दवाई भी दी जाती है इस डिसॉर्डर को दूर होने में करीब एक साल से अधिक लग सकता है आज की वीडियो में बस इतना ही हम फर मिलेंगे एक नए कारिकरम के साथ तब तक के लिए मुझे दीजे इजाज़त नमस्कार